Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मेरा पहला सेंटेंस है, यहाँ हस्ताक्षर कीजिए। इसे इंग्लिश में बोलेंगे साइन here. क्या होगा इंग्लिश? Sign here. अगला है, मैं एक बार वहाँ गया था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे आई वेंट there once. क्या होगा English? I went there once. अगला है, जल्दी से नीचे आओ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे कम डाउन क्विकली। क्या होगा? Come down quickly. अगला है, अपनी नज़रें नीचे रखो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे कीप योर आइज डाउन. क्या होगा? Keep your eyes down. अगला सेंटेंस है, या मेरे शान के खिलाफ है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे इट्स अगेंस्ट माई प्राइड. क्या होगा? It's against my pride. मेरा अगला सेंटेंस है, मुझे ये करने दो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे लेट मी डू दिस. क्या होगा English? Let me do this. अगला सेंटेंस है, वह इस लायक नहीं है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे ही इजंट वर्थ इट. क्या होगा? He isn't worth it. अगला है, मुझे शर्मिंदा मत करो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे डोंट एम्बेरेस मी. क्या होगा? Don't embarrass me. अगला है, ये खुशी के आंसू हैं। इसे इंग्लिश में बोलेंगे these are tears of joy. क्या होगा? These are tears of joy. अगला है, वह इस लायक नहीं है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे ही डजेंट डिजर्व इट. अगला है, भूल जाओ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे फॉरगेट इट. क्या होगा? Forget it. अगला है, मुझे जाने दो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे लेट मी गो। क्या होगा इंग्लिश? Let me go. अगला है, वह कैसी है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे हाउ इज शी. क्या होगा? How is she. अगला है, धैर्य रखो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे हैव पेशेंस. क्या होगा? Have patience. अगला है, दूसरा ले लो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे हैव अनदर वन. क्या होगा? Have another one. अगला है, समझ आया। समझ आया क्या? इसे इंग्लिश में दो तरीके से बोलेंगे गॉट इट या होगा अंडरस्टूड। क्या होगा? अंडरस्टूड। मेरा लास्ट सेंटेंस है, समझ आ गया। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I got it, I understood. क्या होगा? दो तरीके से I got it, I understood. Video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बजा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे नए वीडियोज के।